आपको सिखाऊंगा कि हुरूफ क्या है जो है लफज क्या है और जूमला जो है वो क्या है तो फ्रेंट्स जुड़े रहे ना मेरे साथ इस वीडियो में इन तक आज मैं आपको एक बहुत ही इंपोर्टन चीज जो इंग्लिश ग्रैमर में है वो सिखाने जा रहा हूं सबसे पहले मैंने उपर लिखा है वाट इज लेटर हुरूफ क्या है अब दिके ये एक बेसिक कुछ जैने हैं कि हुरूफ हैं क्या हमें पहले इस तीज को समझना चाहिए वाट इस लेटर हुरूफ क्या है मैंने इंग्लिश में इसकी डफिनिशनल किये all the symbols from A to Z are card latest A से लेकर Z तक या हम अर्दू की बात करें तो जो है अलिप से लेकर A या E तक तमाम जो निशानिया आएं उन तमाम निशानियों को जो हुरूफ कहा जाता है क्या जो निशानिया हैं इंग्लिश के अंदर A से Z तक तमाम निशानियों को हुरूफ कहा जाता है अब उर्दू की बात करें तो भी ऐसाई है कि अलिप से A या E तक तमाम निशानियों को जो हुरूफ कहा जाता है इसी तरह हिंदी में भी जो basic रूफ है उन तमाम जो basic निशानिया है सोरी उन तमाम को जो है रूफ कहा जाता है तो यह समझ में आगया आपको कि what is later all the symbols from a to z are called later आते है नमर तू पर यह मरवने और यह हमारा होगा no to no to no to water what is a word लफज क्या है लफज तक्या है अजो अक्षर होते हैं हो हमारे लेटर्स होते हैं वह अपस में जूड़कर और उनसे जो है लफज बनते हैं तो इसलिए हमने आप लिकाए ओर लफज क्या है इसकी definition है यहाँ पर लिकिए English में a group of letters which make a meaning is called a word हुरूफ का ऐसा मजमुआ जिससे कोई माइना निकल आए तो उसको जो है लफज कहा जाता है अब देखें यहाँ पर फार एक्जामपल मिसाल तोर यहाँ आए और एस यह दो लेटर्स जो थे हमने मिलाएं और इसमें एक word बनाएं वर्ड हमारा क्या बनाएं इस इस की माइना है हे उसके बाद a, n और t ती तीन लेटर्स थे और इन तीन लेटर्स का एक word बना और वो है अंत अंत मिन्स माकोडी अब आते हैं नमर थिरी पे जो कहें चार लेटर्स का बी डबल ओ या बी ओ ओ ओ के बुक बुक मीन्स किताब और हमने यहाँ पे लखाए एक्सेंटरा उर्दु में भी यह दिकिये डिफिनिशन के हरूफ का ऐसा मजमुआ या दो हरूफ मिलकर तीन चार या उससे ज्यादा जो है मिलकर लफज बनाते हैं हरूफ का ऐसा मजमुआ जिसकी कोई माहिना निकले तो उसे लफज कहते हैं मसलन यहाँ पे हमने दो हरूफ मिलाए है हे और ए यह बन गया हमारा हे और यहाँ पे हमने कोई पांच लेटर्स जो है मिलाकर एक लफज बनाया है और वो बनाये मक में तो हमारा एक word बन जाए किताब तो friends अब मैं आपको जो है समझाता हूं sentence what is a sentence जुम्ला क्या हता है जुम्ला क्या है what is a sentence जुम्ला क्या है यहां पर मैं इंग्लिश में definition लिखिये a group of words sorry which give a complete sense is called a sentence for example I write राफिया रीड्स अब इसकी मेनिंग है कि अलफाजों का एसा मजमुआ क्या अलफाजों का मजमुआ जिससे मुकमल मतलब जाहर हो तो उससे जुम्ला कहा जाता है अब देखें यह जो अलफाजों का एक मजमुआ हैं दो अलफाजों के मुझत में लें एक आए दूसरा है राइट यह आए राइट जब मिल गया है तो यह एक sentence बन गया अब यह sentence जो हमें complete sense दे रहा है I write की मीनिंग हमें पता है कि मैं लिखता हूं यहनी हमें पुरा sense जो है समझ में आ गया कि speaker ने कहा है कि वो जो है लिखता है तो जब दो यह दो से ज़्यादा words मिलकर आपस में एक मुकमल जो है मफ़हूम हमें बताएं मुकमल sense हमें बताएं तो उनको जो है sentence कहा जाता है जुमला कहा जाता है जैसे नमर टुए राफिया reads a book सुरी राफिया reads a book अब देखें यहां पे जो तीन से चार अरफाज हैं उन्होंने मिलके उनका एक मजवहा था उन्होंने मिलके एक जो है sentence बनाया है अब यह जो मुकमल sense दे रहा है इसको sentence कहा जाता है राफिया reads a book जिसकी meaning होती है राफिया किताब पढ़ती है अब द हमें पूरा sense का जो है पता चल गया है मालूम हो गया तो इसी तरह हुर्दु में मैंने यह लिखा है मैं लिखता हूँ तीन अलफाज में मिलके हमें पूरा sense बता दिया कि speaker कहरा है कि मैं लिखता हूँ यहां पे राफिया किताब पढ़ती है यानि हमारा sense clear हो गया कि जो है किताब पढ़ती है तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो लेक्चर में मैंने आपको वाट इस लेटर वाट इस वर्ड एन वाट इस सेंटेंस सोरी यह तीनु जो है अच्छे तरह explain करके आपको बता दिया है मैं अमिन करता हूँ कि आगे जब भी आपसे यह तीनु चीज़े पूछी जाएंगी कि आखर वाट इस लेटर वाट इस वर्ड या वाट इस सेंटेंस तो आपका जवाब जो है बिलकुल दुरस्त मिलेगा तो फ्रेंट्स अब आपका दोस्त बालंदास आपसे इज़ात लेगा फिर बहुत ही जलता हाजर होंगा आपकी खिदमत में ऐसी शांदार वीडियो के साथ तब तक अपना खया लगना टेक केर टाटा